Churu के सदर थाना क्षेत्र में अपने घर जा रहे दो युवकों को रास्ते में रोककर लाठी डंडों और धारदार हथियार से हमला करने का मामला सामने आया है। युवकों को परिजनों ने अस्पताल में भर्ती करवाया और सदर थाने में आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। सदर थाना पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक गादसर निवासी सुरेंद्र गुज्जर ने रिपोर्ट दी कि उसका भांजा मुकेश और रवि अपने घर जा रहे थे, तभी रास्ते में कपिल प्रजापत, विनोद, सुभाष और पांच सात अन्य लोगों ने उनको रास्ते में रोककर लाठी डंडों और धारदार हथियार से मारपीट की, जिससे दोनों के सिर में गंभीर चोटें आई। मौके पर मौजूद लोगों ने दोनों को घायल हालत में राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड में भर्ती करवाया। घटना की सूचना मिलने पर अस्पताल में सदर थाना पुलिस भी पहुंची, जहां उन्होंने घायल युवकों और परिजनों से घटना की जानकारी ली। पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर मुकदमा दर्ज कर लिया है, जिसकी जांच जारी है।
ये सुरेंद्र गुजर निवासी Churu ने रिपोर्ट देकर मुकदमा दर्ज करवाया है कि कपिल, विनोद और सुभाष व तीन चार अन्य व्यक्तियों ने ओम कॉलोनी Churu में और रास्ते जाते हुए रोक कर मारपीट की है, जिसमें दो व्यक्ति घायल हुए हैं। मुकदमा दर्ज कर अनुसंधान जारी है।